रूमी ने कहा था जो शब्द दिल से आते हैं वो शब्द दिल में जाते हैं तो आज मैं दिमाग से नहीं बोलना चाह रहा हूँ, मैं दिल से बोलना चाह रहा हूँ और मैं आज आज आप लोगों पर इतना आक्रमन नहीं करूँगा मतलब एक दो गोले जरूर मारूँगा मगर इतना नहीं मारूँगा तो आप रिलाक्स कर सकते हैं पिछले साल 130 दिन के लिए मैं भारत के एक कोने से दूसरे कोने तक गया अकेला अकेला नहीं बहुत सारे लोगों के साथ सारे हमारा ताइम खतम करने का साजेशन तो अरेता है अरे समदर अधिर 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 समुदर समुदर के समुदर के टट से प्लेट माले सदाश्य प्लीच प्लीच ऐसे धमकाने का बाद के मत बोलो यह आपे मैं समुंदर के टट से कश्मीर की बर्फीली पहाडी तक चला नहीं लदाक को मैंने नहीं छोड़ा यात्रा अभी खतम नहीं हुई है यात्रा जारी है और जरूर लदाक आएंगे गबराइए मत बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा यात्रा के दौरान यात्रा के बाद कि राहूल तुम क्यों चल रहे हो क्या तुम्हारा लक्ष क्या है कन्या कुमारी से कन्या कुमारी से कश्मीर तक क्यों जा रहे हो और जब वो मुझसे पूछते थे शुरुआत में मुझे मेरे मुझसे जवाब नहीं निकलता शायद मुझे ही नहीं मालूम था कि मैंने ये यात्रा क्यों शुरू की जब मैं कन्या कुमारी से शुरू हुआ मैं सोच रहा था मैं हिंदुस्तान को देखना चाहता हूं समझना चाहता हूं लोगों के बीच मैं जाना चाहता हूं मगर गहराई से मुझे मालूम नहीं था थोड़ी देर में मुझे बात समझ आने लगी जिस चीज से मुझे प्यार था जिस चीज के लिए मैं मरने को त्यार हूं जिस चीज के लिए मैं मोदी जी की जेलों में जाने को त्यार हूं जिस चीज के लिए मैंने दस साल हर रोज गाली खाई है उस चीज को मैं समझना चाहता था ये है क्या जिसने मेरे दिल को इतने बैए आप रणिंग कमेंटरी बंद करो ने तो हम भी चलो करेंगे जिस चीज जिस चीज ने मेरे दिल को इतनी मजबूती से पकड़ रखा था उसको मैं समझना चाहाँ शुरुवात में जैसे मैंने शुरू किया सालों से मैं हर रोज आठ दस किलोमीटर दोड़ता हूँ तो मेरे दिमाग में था कि अगर मैं दस किलोमीटर दोड़ सकता हूँ तो पच्चिस किलोमीटर चलने का क्या मतलब कोई बड़ी बात नहीं यह मैंने सोचा था आज मैं उस भावना को देखूँ तो वो अहंकार था कि मैं यह कर सकता हूँ यह कुछ नहीं है तो मेरे दिल में उस समय अहंकार था मगर भारत अहंकार को एक दम मिटा देता है एक सेकंड में मिटा देता है तो हुआ क्या दो तीन दिन में मेरे घुटने में दर्द शुरूओ किया पुरानी इंजरी थी और जबरदस दर्द हर रोज मैं उठूँ और मेरे घुटने में दर्द हर कदम में दर्द तो पहले दो-तीन दिनों में जो आंकार था जो मतलब भेडिया जो निकला था वो चीती बन दे एक दम जो जो हिंदुस्ताइन को आंकार से देखने निकला था वो पूरा पूरा आंकार गाइब हो गया और रोज मैं डर लड़के चलू कि क्या मैं कल चल पाऊंगा ये ये मेरे दिल में डर था और जब भी ये डर बढ़ता था जब भी ये डर बढ़ता था कहीं ना कहीं से कोई ना कोई शक्ती मेरी मदद कर देती है एक दिन और शुरूआत में जब मैं चल रहा था कोई किसान आता था कोई किसान आता था मैं एक दम उसको पहले उसको अपनी बात बताता था कि आपको ये करना चाहिए आपको इस प्रकार से काम करना चाहिए मगर इतने लोग आए हजारों लोग आए कि थोड़ी देर में मैं बोल नहीं पाया मैं जो मेरे दिल में बोलने का डिजायर था वो बंद हो गया बोली नहीं पाया क्योंकि इतने लोगों दे बोलना था और एक सनाटा सा चाह गया बीड की आवाज थी भारत जोड़ो भारत जोड़ो भारत जोड़ो और जो मेरे से बात करता था उसकी आवाज में सुनता गया हर रोज सुबह छे बजे से राच साथ आठ बजे तक आम आदमी गरीब, अमीर, बिजनसमेन, किसान, मजदूर सब के आवाज आ रहो, आ रहो आ रहो आप कल से रुके हैं, अब थोड़ा और रुक लाओ पाच दर मिन रुक जाओ, तो ये चलता गया, मैं बात सुनता गया, और फिर, मेरे पास एक किसान आया, और किसान ने हाथ में, रुई पकड़ी हुई थे, और उसने मुझे कहा, उसने कहा, उसने मुझे कहा, मेरे आँख में देखकर, उसने मुझे अपना, वो रुई, रुई का बंडल दिया, और उसने कहा, राहुल जी, ये ही बचा है मेरे खेट का, मेरे खेट का, ये ही बचा है, और कुछ बचा नहीं है, मैंने उससे जो, मैं नॉर्मली सवाल पूछता था, भाईया आपको बीमा का पैसा मिला, वो पूछा, बीमा का पैसा मिला, वो पूछा, और किसान ने मेरा हाथ पक्रा, किसान मुझे कहता है, कि नहीं राहुल जी, मुझे बीमा का पैसा नहीं मिला, हिंदुस्तान के बड़े उद्योग पतियों ने, वो मुझसे च्छीन लिया, शेम, शेम, मगर इस बार, बड़ी अजीब सी चीज हुई, जब मैंने किसान को देखा, और वो मुझसे बोल रहा था, तो जो उसके दिल में दर्द था, वो मेरे दिल में आया, जो उसके आँकों में शरम थी, जब वो अपनी बीबी से बात करता था, वो शरम मेरे आँकों में आई,